हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? आप सबका अपने चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको एक स्टोरी सुनाने जा रहा हूँ, जिसका टाइटल है ट्रेन। तो चलिए शुरू करते हैं। बात उन दिनों की है जब मैं जोशो खरोश से भरा ठीक ठाक सा दिखने वाला नौजवान था। दुनिया जीतना जैसे खूबसूरत सपने लिए मैं अपने शहर से दूर मुंबई में काम करना शुरू किया था। सब कुछ अच्छा चल रहा था। शूटिंग में विराम आने पर मैं अपने शहर लौट आता और काम शुरू होते ही आहट मिलते ही पहुँच जाता मायावी नगरी। लेकिन इस बार बुलावा कुछ ऐन मौके पर आया था। लिहाजा थोड़ी सी तैयारी कर कंधे पर बैग लटकाए स्टेशन जा पहुँचा। शाम करीब पाँच बजे ट्रेन का प्रस्थान का समय था। मुख्य रेलवे स्टेशन भोपाल के प्लेटफॉर्म क्रमांक एक पर यात्रियों की भीड़ धीरे धीरे बढ़ती जा रही थी। कुछ देर बाद पंजाब मेल ट्रेन इसी प्लेटफॉर्म पर आने वाली थी। महज पाँच मिनट के हाल्ट के बाद मुंबई के लिए रवाना हो जाएगी। अगले दिन सुबह ट्रेन आखिरी स्टॉप सीएसटी मुंबई पहुंचेगी। मुझे कल सुबह तक हर हाल में मुंबई पहुँचना है। मुंबई पहुँचते ही सुबह की शिफ्ट में काम शुरू। ऐन मौके पर रिजर्व बर्थ की कल्पना करना भी हिमाकत थी। लिहाजा जनरल टिकट लेने विंडो पर पहुँचा। जनरल बोगी की भीड़ और धक्का मुक्की का ख्याल आते ही रूह काँप रही थी। विंडो की कतार में मैं खड़ा सोच रहा था कि जनरल टिकट लेकर रिजर्व बोगी में घुस जाऊँगा। कम से कम अखबार बिछाकर नीचे बैठने की जगह तो मिल जाएगी। लेकिन यदि टीसी या रेलवे पुलिस के जवानों ने खदेड़ दिया तो इसी उधेड़बुन के बीच एक आवाज़ ने मेरे ध्यान को खींच लिया। हम उम्र एक लड़का मेरे पास खड़ा था। बोला, टिकट चाहिए क्या? स्लीपर का है, सिंगल वाली साइड बर्थ है। कुछ अजीब सा लगा। मैंने ऊपर से नीचे तक उसे हिकारत भरी नज़रों से देखा। सोचा, नकली अथवा पुराना टिकट बेचकर चूना लगाने वालों की बहुत भरमार है और स्टेशन पर घूमते फिरते रहते हैं। टिकट गड़बड़ निकला तो कहाँ तलाशता फिरूँगा उसे। मैंने साफ मना कर दिया। मना करते ही वह चला गया। उसका यूँ चले जाना मुझे थोड़ा अजीब सा लगा। क्यों चला गया ऐसे?
ऐसे लोग तो मधुमक्खियों के छत्तों की तरह मंडराते रहते हैं, पीछा ही नहीं छोड़ते आसानी से। खैर, जो भी हो, मुझे अब जनरल डिब्बे में होने वाली परेशानी के बारे में सोचकर कोफत हो रही थी। दिखने में तो ठीक ठाक सा लग रहा था। एक बार फिर दूर खड़ा दिखाई दिया। वो कुछ हैरान सा, परेशान सा, न जाने क्या हुआ। मैं लाइन से निकलकर उस तक जा पहुँचा। मुझे आता देखकर उसके चेहरे पर थोड़ी सी चमक आई। भाई ले लो टिकट। मैंने अपने लिए बुक कराया था मुंबई जाने के लिए, लेकिन किसी कारणवश मेरा जाना निरस्त हो गया। विंडो पर टिकट वापस करूँगा तो पैसे अधिक काट कट जाएँगे। आपसे अधिक, आपसे अतिरिक्त पैसे भी नहीं मांग रहा हूँ। जाने क्यों शायद मेरी ही गरज थी और न चाहते हुए भी जोखिम उठाते हुए मैंने वो टिकट खरीद लिया। उस लड़के ने मुझे आश्वस्त करने का प्रयास किया, भैया, जब आप अपनी सीट पर बैठ जाओगे, मैं तभी यहाँ से जाऊँगा। जब तक ट्रेन नहीं चलेगी, मैं यहीं स्टेशन पर स्टेशन पर ही रहूँगा। बस आपको अपनी पहचान टिकट में दिए गए विवरण के अनुसार ही करनी है। जाने अनजाने यकीन के साथ मैं उसकी बात पर भरोसा कर लिया और टिकट बेचने के बाद वो कहाँ है और कहाँ नहीं जाता, इस बात से और किसी को क्या ऐतराज़। प्लेटफॉर्म पर बढ़ती भीड़ को देखकर मेरा यकीन हिलने सा लगा। यदि टिकट सही नहीं निकला तो घबराहट व बेचैनी के साथ साथ भीतर ही भीतर कप कपकपाहट हो रही थी। लो, देखते ही देखते ट्रेन भी आ गई। इंजन का आगे का हिस्सा कितना बड़ा और डरावना सा लग रहा था आज। मानो कोई भीम का राक्षस हो, जैसे स्टेशन पर मौजूद हर यात्री को निगल जाएगा। ट्रेन के रुकते ही सभी यात्री एक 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 के साथ एक डिब्बे पर टूट पड़े। डिब्बे के दोनों दरवाजे बड़े लगेज सहित अंदर घुसने का प्रयास करने लगे। यह भी भूल गए कि सिर्फ़ चढ़ना ही नहीं, बल्कि कुछ यात्रियों को स्टेशन पर उतरना भी है। क्या मर्द और क्या औरतें और क्या बच्चे। बच्चों को तो उनके माँ बाप भीतर की ओर ऐसे उछाल रहे थे, मानो लगेज उछाल रहे हों। मैं भी अपनी बोगी की ओर लपका। हालाँकि घुसना आसान था, हालाँकि घुसना आसान न था, लेकिन अकेली जान था और लगेज के नाम पर सिर्फ़ एक छोटा सा बैग। ऊपर से मुंबई की लोकल ट्रेन का तजर्बा। खुद को भीड़ के हवाले कर दिया और खुद ब खुद बोगी के भीतर जा पहुँचा। बोगी के अंदर की मारामारी और अफरा तफरी का माहौल था। अरे आप उठिए यहाँ से, ये सीट हमारी है। अरे जनाब, यह चारों बर्थ हमारी हैं, ये देखिए टिकट। मम्मी यहाँ आ जाओ, हमारी सीटें यहाँ हैं। अरे डोली कहाँ है? कहीं ट्रेन में चढ़ने से तो नहीं रह गई। अरे बड़े बदतमीज हैं आप, बात करने की जरा भी तमीज़ नहीं है। चारों तरफ़ से ऐसी आवाज़ें सुनाई दे रही थी। मैं चुपचाप धीरे धीरे अपनी साइड वाली सिंगल बर्थ को खोजता हुआ आगे बढ़ रहा था। चारों तरफ़ से थोड़ी सी मशक्क़त करने के बाद मुझे अपनी बर्थ नज़र आई। इत्मीनान हुआ क्योंकि बर्थ पर अभी तक कोई नहीं था। अपना बैग सीट पर एक कोने में रखकर मैंने रात की सांस ली। डिब्बे के भीतर की गर्दी देखकर दम घुटने सा लगा। लिहाजा अपनी सीट पर बैठकर मुँह खिड़की की ओर कर बाहर का नज़ारा देखने लगा। दो मिनट बाद ट्रेन चलने, चलते ही सब सामान्य हो जाएगा। तभी अचानक दो सज्जन से दिखने वाले लगभग एक सी ही शक्ल और एक सा ही पहनावा पहने दो शख्स वहाँ आए और मेरी बर्थ का नंबर देखने लगे। एक ने दूसरे से कहा, यही है अपनी सीट। मुझे समझ से देर न लगी। वो मशहूर गायक बंधु थे। रंगमंच और कला संस्कृति से जुड़ाव होने के कारण मैं उन्हें झट से पहचान गया। तभी उनमें से एक ने मेरी ओर मुखातिब होते हुए कहा, यह दोनों ऊपर नीचे वाली बर्थ हमारी हैं। सुनकर ऐसा लगा मानो किसी ने बड़े से हथौड़े से सिर पर वार कर दिया हो। दिल धक से धड़क उठा। सारी शंकाएँ, कुशंकाएँ और संदेह को मानो पर लग गए। एक पल में तस्वीर दिमाग में घूम गई। वो लड़का बेवकूफ़ बना गया। टिकट भी फर्जी निकला, वरना ही सीट के दो टिकट कैसे हो सकते हैं। फिर भी न चाहते हुए मैंने गायक बंधुओं से कहा कि भाई साहब, यह सीट मेरी है, देखिए यह रहा टिकट। लेकिन उन्होंने मेरी टिकट पर नज़र भी नहीं मारी। अपना टिकट दिखाते हुए बोले, यह देखिए हमारा टिकट, पंद्रह दिन पहले ही रिज़र्व करा लिया था, नंबर देख लीजिए। वाकई नंबर तो वही था, तो क्या करूं। समझ में आ गया कि टिकट का पैसा तो गया ही, कल तक मुंबई भी नहीं पहुंच सकूंगा।
मरे दिल से ट्रेन के डिब्बे से उतर गया। ट्रेन चल भी थी। नज़रों से ओझल होने तक ट्रेन को जाते देखता रहा। एक टक। छोड़ने आए लोग भी जाने लगे। अब मुझे गुस्सा आ रहा था। मेरी नज़रें अब उस लड़के को खोजने में लगी हुई थी, जिसने मुझे बेवकूफ़ बनाया था। लेकिन यह क्या? वो लड़का तो सामने ही खड़ा था। भागा क्यों नहीं? मैंने, मैं उसके पास गया। मुझे देखते ही वह चौंक गया। अरे भैया, आप यहाँ गए नहीं आप? ट्रेन तो चली गई। गुस्से से लाल पीला होते हुए मैंने उसे सारा घटनाक्रम बता दिया। सुनकर वो भी भुचक्का हो गया। अरे भैया, यह क्या किया आपने? यह टिकट बिल्कुल असली है। आप अपनी सही बोगी पर चढ़े थे। आपको ट्रेन से नीचे नहीं उतरना था। हो सकता है वो लोग अपनी, वो लोग गलती से अपनी सीट पर आ गए हों। उनकी बोगी का नंबर आगे पीछे होगा। अरे सहसा अरे सहसा मुझे ख्याल आया। मैंने एक बार फिर उस टिकट की बोगी का नंबर देखा। यह तो सही है, वो गायक बंधु ही गलत बोगी में आ चढ़े थे। उन्होंने जब अपना टिकट दिखाया तो उसमें आगे वाली बोगी का नंबर था। मेरा सिर चकराने लगा। उस लड़के ने कहा था, अगर अब भी आप हबीबगंज स्टेशन या होश, होशंगाबाद अथवा इटारसी पहुँच जाएँ तो ट्रेन मिल जाएगी। मेरा सारा जोश पस्त हो चुका था। भारी कदमों से मैं घर जाने के लिए स्टेशन से बाहर निकल गया। तो आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल वाला बटन ज़रूर दबा दें ताकि हम ऐसी कोई और कहानी डालें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.